की वेरिएंट भी लेने के लायक नहीं रहोगे अगर आपने ये चांस मिस कर दिया। जी हाँ, अब आप सत्तर हज़ार की भी ईवी नहीं ले सकते क्योंकि अप्रैल की जो प्राइस है वो आ चुकी है और आप सबको पता होगा आपके पास मुश्किल से पाँच से छः दिन बचा है। तो अब आपके मन में कन्फ्यूज़न होता होगा कौन से कंपनी की गाड़ी लूँ मैं, कौन से ब्रांड की लूँ, टीवीएस की लूँ, chetak लूँ या हमारी सिंपल वन भी आ रही कुछ कुछ जगह डिलीवर हो रही है तो क्या उसको लेना सही रहेगा, Ather लूँ, और जो गाड़ी भी लूँ उसकी डिलीवरी मुझे जल्द से जल्द हो जाओ, मुझे एक रुपये एक्स्ट्रा देना ना पड़े क्योंकि अभी भी जितनी गाड़ियाँ है ऑफर तक है और ये ऑफर आपका 25 से 27 March तक के रहने वाला है। मे बी तो मैं आपको बोल रहा हूँ डेडलाइन आप 25 March मान के रखिए, तो आप जब भी ये वीडियो देख रहे हो तो जल्द से जल्द आपका डिसीजन बन जाएगा। तो हम ओला की कैटेगरी की बात करें, सबके इंडिविजुअल बात करेंगे तो ओला में आपको टोटल छः मॉडल देखने को मिलते हैं। तो आपका की वाला जो वेरिएंट है उन सब की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो अभी 25 तक की सीमित है। उसके बाद इसके एक्स शोरूम प्राइस में बहुत ज़्यादा हाइक देखने को पड़ेगा क्योंकि इसमें जो पर किलो वाट आपको जो subsidy मिलती है सेंट्रल की तरफ से वो अब आपकी महंगी हो गई है। तो कितना मिलेगा वो सब मैं आपको बता देता हूँ पच्चीस के पहले तक और पच्चीस तारीख के बाद से, मतलब कि एक अप्रैल से भी हो सकता है या छब्बीस सत्ताईस से भी हो सकता है, बट डेडलाइन पच्चीस तारीख के रात बारह बजे तक की है। तो आप एक चीज़ का ध्यान जरूर रखिएगा। तो ओला अगर आप S one X two kilo watt variant लेते हैं तो eighty thousand rupees ex showroom की वो आपको पड़ रही है। वहीं अगर आप उसमें सेम थ्री किलो वाट लेते हैं तो वो आपको नाइन्टी थाउजेंड की पड़ रही है। और हालांकि अभी एस वन एक्स प्लस में ऑफर है बट वो डिजिटल वेरिएंट है, तो की वेरिएंट क्यों महंगा दिया जा रहा है आप सबको इसका पता होगा की वेरिएंट ज़्यादा बेस्ट है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप लोग थ्री किलो वाट वाला वेरिएंट बुक कराओ। की वाला वेरिएंट जिसकी प्राइस नाइन्टी थाउजेंड एक्स शोरूम पड़ेगी उसमें कोई ऑफर नहीं दिया जा रहा। और अगर आपके घर में अगर आप अकेले हो या आपको पता है कि इसके बटन से खोलना है, थोड़ी बहुत कंझट है, वो अगर आप हैंडल कर सकते हो तो आप एक्स प्लस लो क्योंकि उसकी प्राइस अभी eighty five thousand ex showroom चल रही है, तो वो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा आपको। बट अगर आपको कंझट नहीं पालना, आपको एकदम सिंपल सोवर गाड़ी चाहिए कि चाबी डालो चलाओ अच्छी खासी रेंज मिल जाए, तो S one X three kilo watt बहुत ही बेस्ट है। और रेंज आपका बहुत ही कम है, मतलब डेली रनिंग आपका मुश्किल से बीस पच्चीस किलोमीटर भी ले दे के होता है, तो आप टू किलो वाट लो। अगर आपका परमानेंट एक दो साल तीन साल तक का ऐसे ही डेली रनिंग रहने वाला है तो आप टू किलो वाट बैटरी लो। और इतना कम अगर रनिंग है तो ईवी तो मेरे ख्याल से लेने का सेंस बनता ही नहीं, क्योंकि ख़राब भी हो सकती है और इतना कम रनिंग में ईवी कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, उतना तो तेल भी नहीं जलेगा बीस पच्चीस किलोमीटर दिन का। तो आपके लिए थ्री किलो वाट वेरियंट ही बेस्ट है। कम से कम वो रियल रेंज आपको हंड्रेड या वन हंड्रेड टेन किलोमीटर तो दे ही देगी, ले दे के नब्बे तो दे देगी, नब्बे किलोमीटर भी बहुत होता है। छः घंटा चार्ज करो, नब्बे किलोमीटर चलाओ आराम से, बहुत ही सेट है। तो आप एस वन एक्स की वेरिएंट थ्री किलो वाट लो, कोई भी इशू नहीं आएगा, मेरी गारंटी है। आप वो वेरिएंट आंख बंद करके बुक कराओ। अगर आप अभी बुक कराते हो बाईस तारीख, तेईस तारीख, चौबीस, पच्चीस, जब भी आपको एक दो महीने में डिलीवरी मिल जाएगी। अप्रैल में तो हालांकि नहीं मिलेगी, मई में ही मिलेगी, एक मंथ छोड़ के, बट आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। दूसरा चीज़, अगर आप डिजिटल गाड़ी चाहते हो और म्यूजिक सुनना चाहते हो ये वही बहुत, तो आप एस वन एयर की तरफ भूल के भी मत जाना। जी हाँ, नहीं जाना, क्योंकि एस वन एयर एक लाख चार हज़ार की आ रही है और वहीं आपकी जेन टू जो है वो एक लाख उनतीस हज़ार यानी कि एक लाख तीस हज़ार की आ रही है। तो आपको उसमें बहुत ही कम पच्चीस हज़ार का बस आपको फ़र्क देखने को पड़ रहा है। तो आप S one pro gen two की तरफ, क्योंकि उसमें टायर की क्वालिटी अच्छी है, उसमें आपको digital meter Move O S four Move O S five Move O S six के अपडेट फ्यूचर में देखने को मिलते रहेंगे। डिस्क ब्रेक मिलेगा, पावर परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी और एयर में तो थ्री किलो वाट की बैटरी है, रेंज भी कम है और एयर बहुत ही फ्लॉप है, मतलब इतना बकवास गाड़ी है ना S one air. S one X plus से ज़्यादा दिक्कत उसमें आती है। एस वन एक्स प्लस तो फिर भी बहुत सक्सेसफुल है, थोड़े बहुत इशू आते हैं, बट एयर में हद से ज़्यादा इशू है। तो एयर तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता। एयर अगर आपको नब्बे हज़ार में मिले तो भी मत लेना, बहुत ही मेरे नज़र में तो बेकार है, बाकी आपको अच्छे लगे तो आप ले सकते हो। तो S one pro gen two लेना एक लाख उनतीस हज़ार में, या तो आप S one X three kilo watt की वेरिएंट लेना। और S one X four kilo watt की वेरिएंट लेने को मैं इसलिए मना कर रहा हूँ क्योंकि अभी ऑफर के बाद तो प्राइस बढ़ने ही वाला है सब गाड़ियों का। तो S one pro gen two आपको एक लाख उनतीस में मिल रहा है और रेंज भी आपको सेम मिलेगा। इवन आपको S one pro gen two ज़्यादा रेंज देगा, उसकी क्वालिटी भी अच्छी है। और इन फ्यूचर आपका प्लान होता है कि इसको बेच दूँ तो आपको अच्छा खासा वैल्यू तो प्रोवाइड हो जाएगा, बट वहीं अगर आप एस वन एयर को बेचने जाओगे तो आप किस मुंह से बेचोगे, बोलोगे एक लाख चार हज़ार का लिया था अब मैं कितना ही बेचूँ, कस्टमर आपको चालीस पचास हज़ार भी नहीं देगा। और S one pro gen two तो अभी ऑफर में, बट उसकी एक्चुअल जो प्राइस अभी होने वाली है एक अप्रैल से, वो एक लाख बासठ और या पैंसठ हज़ार रुपये होने वाली है। तो उतने की गाड़ी आपकी एक लाख दस हज़ार में बिके तो आपका पूरा प्रॉफिट है, आपको दस बीस तीस हज़ार के नुकसान होगा, उससे ज़्यादा नुकसान तो होगा भी नहीं। मतलब आपकी गाड़ी एक लाख के ऊपर में ही बिकेगी एट द एंड दो चार चार साल बाद। ये आपको अभी समझ नहीं आएगा, लेने के बाद ही आपको समझ आएगा कि ज़्यादा फील, ज़्यादा कंफर्ट, ज़्यादा क्वालिटी किस में, सस्पेंशन किसके अच्छे। तो S one pro gen two लेना अगर ओला का लाइनअप ले रहे हो, ये नहीं तो S one X three kilo watt की वेरिएंट लेना, बीच में पैसा फंसाने का कोई भी सेंस नहीं। और S one pro gen two लेते हो तो आपको पंद्रह हज़ार तक की स्टेट सब्सिडी भी रिटर्न हो जाएगी, तो आपको गाड़ी वैसी ही एक लाख को पंद्रह हज़ार की पड़ रही है। बट एस वन एयर लेते हो या S one X three kilo watt लेते हो तो उसमें से आठ से नौ हज़ार की सब्सिडी मिलेगी। तो थोड़ा सा value for money S one pro gen two आँख बंद करके ले लो। वहीं हम वीडा की बात करें तो Vida V one plus ninety five thousand में है, तो वी वन प्रो से अच्छा वी वन प्लस लीजिए। ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। और वीडा वी वन प्लस आप सर्च करोगे तो और भी अच्छे खासे इन्फॉर्मेशन है और अभी पच्चीस तारीख के पहले आप ले सकते हो। एथर के लाइनअप पर बात करो तो एथर की जो अभी टॉप मॉडल गाड़ी है ये एथर एपेक्स, वो मेरे को तो फालतू गाड़ी लगती है। मतलब एक दो लोग ही उसको लेते होंगे जिसको ज़्यादा शौकीन आदमी, जिसके पास फ्री का पैसा है, वही उसको लेकर अपने घर में खड़ा किया होगा, वरना उसको लेने का कोई मतलब ही नहीं है। उससे अच्छा आप फोर फिफ्टी एक्स ले सकते हो। बट मैं आपको अभी रिकमेंड करता हूँ कि फोर फिफ्टी एस वेरिएंट सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड कर रहा है। और इसकी जो प्राइस है मेरे यहाँ पे ऑन रोड में बताऊँ आपको यकीन नहीं होगा, एक लाख चार हज़ार रुपये ऑन रोड पड़ रही है। इवन मुझे इसमें दस हज़ार की सब्सिडी पड़ी, तो मतलब मुझे ये गाड़ी almost ninety five thousand rupees या नाइन्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की पड़ रही है। मैं ई एम आई भी कराता हूँ तो मुझे ये ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। तो मैंने ओला जब ली थी अपनी S one three kilo watt battery वाली, तो वो मुझे एक लाख चालीस हज़ार एक्स शोरूम पड़ी थी आज से आठ दो नौ महीने पहले, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं लग रहा है। उससे अच्छा मैं ये ले लेता, बट उस टाइम मुझे पता नहीं था ऐसा कुछ होने वाला है, वरना मैं इसको ही लेता। तो आप इसको प्रीफर कर सकते हो अगर आपको ओला की तरफ नहीं जाना है। और अगर आप कन्फ्यूज़ हो और आपको जाना है कि S one pro gen two लूँ या एथर फोर फिफ्टी एस लूँ, तो अगर आपकी स्टेट में एथर एक लाख पाँच छः हज़ार के अंदर मिल रही है तो एथर लो, और नहीं मिल रही तो ओला का प्राइस तो सभी स्टेट में सेम है, तो उसमें इशू नहीं है। एथर डीलरशिप वाली तो उसमें आपको थोड़ा बहुत दिक्कत देखने को पड़ सकता है। अब हम बात करते हैं बजाज chetak लेना चाहिए या हमको T V S I cube लेना चाहिए। तो दोनों ही गाड़ियों में ना आपको उन्नीस बीस के फ़र्क देखने को पड़ेगा।
बाकी कुछ नहीं है। बट लोग ज़्यादा भरोसा जो है T V S I cube पे दिखाते हैं, जिसकी वजह से जो मंथली सेल्स आती है वो T V S iqube की ज़्यादा आती है। बट अगर आप बजट फ्रेंडली देखोगे, अगर आपको कॉस्ट थोड़ा सा बचाना है तो आप आंख बंद करके बजाज chetak लो, दोनों में आपको हब मोटर ही देखने को मिलेगा, कुछ ज़्यादा खास नहीं है। और उसकी सेल्स एंड सर्विस भी दोनों की ठीक ठाक है, उन्नीस बीस का भी फ़र्क नहीं है। बजाज chetak आपको थोड़ी सी सस्ती पड़ेगी और उसमें तीन चार मॉडल आते हैं अर्बन प्रीमियम, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। अर्बन मॉडल ले लो, बेस मॉडल ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आपको ओला पे ट्रस्ट नहीं है या एथर पे ट्रस्ट नहीं है, बट मैं आपको पहले ही बोला हूँ, सबसे प्रियोरिटी में मैंने ओला को रखा है, सेकंड में मैंने एथर को रखा है, फिर मैंने वीडा को रखा है, ये बात है। और फोर्थ मैं रखता हूँ chetak को, क्योंकि chetak है अपनी बजट फ्रेंडली गाड़ी, तो आप chetak की तरफ ज़्यादा शिफ्ट हो सकते हैं। एक लाख पंद्रह हज़ार में उसका अर्बन मॉडल आ जाएगा, जैसे कि मैंने बताया आपको। और वहीं अगर आप T V S iqube लेते हो तो वो गाड़ी बहुत महंगी पड़ जाती है। तो अगर मैं बोलूँ गाड़ी तो सही है, बट मनी के हिसाब से वो ज़्यादा महंगी है और आने वाले टाइम पे वो और महंगी होगी। तो अभी आपको चालीस हज़ार तक का जो डिस्काउंट देखने को मिल रहा था अभी भी है, तो आप उसमें फ़ायदा उठा सकते हो। बट मैं फिर भी उसको chetak के बाद ही रखूँगा। बाकी आपका ओपिनियन है, आप उसको ले भी सकते हो, वरना मेरे नज़र में आपको chetak पहले लेना चाहिए, उसके बाद आपकी T V S iqube। अब बाकी जो बचे हुए कितने भी कंपनी आती है, काइनेटिक एनर्जी, ओकिनावा, उसको मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करता, क्योंकि लेने का मतलब ही नहीं है। कल आपको उसकी बैटरी ख़राब हो गई है, उसमें आग लग जाए, आग किसी में भी लग सकती है, वो एक अलग बात है, बट उसकी सेल्स एंड सर्विस और उसकी जो क्वालिटी है ना, वो इन सबसे मैच भी नहीं खाती। लोग इतने बेवकूफ़ नहीं है जो ओला की सेल्स हर मंथ तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, फिर एथर की, फिर अपनी T V S iqube, फिर chetak की, लोग को पता है सही चीज़ क्या है। तो अगर आप नए बंदे हैं जो कि ईवी के बारे में उतना नहीं जान रहे और आपको क्वालिटी का नहीं पता, तो हम सब एक साल डेढ़ साल से यूज़ करके बैठे, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि ओला, एथर या आप chetak, इन तीनों में से आग बंद करके कोई भी ले लो। और हीरो की वीडा भी यार, हीरो भी कंपनी है, chetak भी कंपनी है और हमारे टी वी एस भी कंपनी है। और ओला की एक खास बात है कि ओला में आपको हर लाइनअप की गाड़ी मिल जाएगी, आपकी रनिंग कम है ज़्यादा है तो मैंने आपको दो ही मॉडल सजेस्ट किया, थ्री किलो वाट की वेरिएंट, रनिंग कम हो या ज़्यादा हो, और प्रीमियम चाहिए तो S one pro gen two, और डिजिटल भी चाहिए, डिस्क ब्रेक भी चाहिए, बट बजट थोड़ा सा कम है, एक लाख तक का बजट है, तो जाओ यार एथर फोर फिफ्टी एस बहुत ही तगड़ी गाड़ी है। और अगर आपको ओला एथर पर भरोसा है ही नहीं बिल्कुल, तो या तो chetak पे जाओ, और बजाज पे भी भरोसा नहीं है तो आपको पता है कि आप टी वी एस ही लेने वाले हो, उसके अलावा आप और कोई गाड़ी की तरफ मत जाना। और Hero Vida V one plus ज़्यादा बेटर है। और सिंपल वन यार, जो भी लोग बैंगलोर में रहते हैं ना, सिंपल वन की क्वालिटी और जितना रिव्यू और फीडबैक देखा तो नाइन्टी परसेंट कस्टमर को तो अच्छा ही है जिनको भी डिलीवरी मिली है। और थैंक यू, आपने दस हज़ार सब्सक्राइबर बहुत ही जल्दी करा दिए, बट अब हमको ग्यारह बारह भी करना है, तो जल्दी से जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, और जिन लोग तक भी वीडियो देर तक पहुंची उनको भी शेयर करना, और शेयर यार याद से कर देना, क्योंकि बहुत सारे लोग के पास अभी टाइम बहुत कम है, तो जितना जल्दी ये वीडियो स्प्रेड होगा उतना ज़्यादा उन लोग को अवेयरनेस होगा हमको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए।